दोस्तों, भारत को अब ऐसे सेक्टर में कामयाबी मिल चुकी है जिसके लिए भारत की कंपनियां दिन रात कई सालों से मेहनत कर रही थी। जहां इंडियन कंपनी की सफलता के बाद भारत की सेल्फ डिपेंडेंसी और भी ज्यादा बढ़ने वाली है। आज हम बात कर रहे हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूज होने वाले फ्यूल मेकिंग टेक्नोलॉजी की, जिसके लिए स्टीम जेनरेटर का उपयोग किया जाता है। इस मामले में भारत दूसरे देशों पर ही पूरी तरह से डिपेंडेंट था। दोस्तों, हाल ही में एक ऐसी खबर निकल कर आई है कि भारत की दीनज construction and manufacturing company L T ने कई सालों की मेहनत के बाद 700 मेगावाट के स्टीम जेनरेटर को सक्सेसफुली डेवलप कर लिया है, जिसका यूज पावर प्लांट में यूज होने वाले फ्यूल को बनाने में भरपूर मात्रा में किया जाता है। दोस्तों, पूरी अपडेट क्या है वीडियो में समझते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारतीय वैज्ञानिकों की इस नई कामयाबी के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। स्टीम इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन एक पावर स्टेशन है जिसमें विद्युत जनरेटर भाप से संचालित होता है। पानी गर्म होता है, भाप में बदल जाता है और भाप टरबाइन घुमाता है जो विद्युत जनरेटर चलाता है। टरबाइन से गुजरने के बाद भाप एक कंडेंसर में संघनित हो जाती है। भाप विद्युत ऊर्जा संयंत्रों के डिजाइन में सबसे बड़ी भिन्नता विभिन्न ईंधन स्रोतों के कारण होती है। बीएचईएल ने कंपनी द्वारा बनाए जाने वाले बयालीसवें परमाणु भाप जनरेटर को तमिलनाडु स्थित अपने संयंत्र से रवाना किया। इस घटक को nuclear power corporation of India limited के राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र में स्थापित किया जाना तय है। कंपनी ने कहा कि L&T द्वारा गुजरात के हजीरा कॉम्प्लेक्स से रवाना किया गया भाप जनरेटर PHWR के लिए बनाया जाने वाला चौथा है, जिसके निर्माण की योजना गोरखपुर में बनाई गई है और यह निर्धारित समय से छह महीने पहले पूरा हो गया है। दुनिया भर में अधिकांश विद्युत ऊर्जा का उत्पादन भाप विद्युत ऊर्जा संयंत्रों द्वारा किया जाता है। एकमात्र व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले विकल्प फोटोवोल्टिक प्रत्यक्ष यांत्रिक ऊर्जा रूपांतरण है, जो जलविद्युत और पवन टरबाइन ऊर्जा के साथ साथ ज्वारीय ऊर्जा या तरंग शक्ति जैसे कुछ और विदेशी अनुप्रयोगों और अंतःभूतापीय ऊर्जा संयंत्रों के कुछ रूपों में पाए जाते हैं। बीएचईएल ने कहा कि वह भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के विकास, reactor head, steam generator, steam turbine generator, heat exchangers और प्रेशर वेसल्स जैसे घटकों की डिजाइनिंग, निर्माण, परीक्षण और आपूर्ति में चार दशकों से अधिक समय से भागीदार रहा है। परमाणु रिएक्टरों के लिए छोटे उपकरण सभी रूस से भेजे जा रहे हैं, वीओसी पोर्ट से सड़क मार्ग द्वारा परियोजना स्थल तक पहुंचाए जा रहे हैं। 18 ऑपरेटिंग स्वदेशी PHWR में से 12 बीएचईएल द्वारा आपूर्ति किए गए स्टीम टरबाइन जनरेटर सेट से सुसज्जित हैं। कंपनी ने कहा, बीएचईएल ने परमाणु ऊर्जा परियोजनाओं के लिए प्राथमिक रिएक्टर हेडर एंड शील्ड आदि और secondary turbine generator heat exchangers आदि दोनों साइड उपकरणों के डिजाइनर और निर्माता के रूप में अपनी क्षमता साबित की है। परमाणु ऊर्जा रिएक्टर पानी को उबालने और दबावयुक्त भाप का उत्पादन करने के लिए परमाणु विखंडन के दौरान उत्पन्न गर्मी का उपयोग करते हैं।
भाप को बड़े टरबाइन ब्लेडों को घुमाने के लिए रिएक्टर स्टीम सिस्टम के माध्यम से भेजा जाता है, जो बिजली पैदा करने के लिए चुंबकीय जनरेटर चलाते हैं। परमाणु विखंडन तब होता है जब एक न्यूट्रॉन एक बड़े परमाणु से टकराता है, जिससे वह उत्तेजित होकर दो छोटे परमाणुओं में विभाजित हो जाता है, जिसे विखंडन उत्पाद भी कहा जाता है। अतिरिक्त न्यूट्रॉन भी जारी होते हैं, जो एक श्रृंखला प्रतिक्रिया शुरू कर सकते हैं। जब प्रत्येक परमाणु विभाजित होता है तो जबरदस्त मात्रा में ऊर्जा निकलती है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। परमाणु रिएक्टर के केंद्र में कोर होता है, जिसमें यूरेनियम अयस्क से निर्मित ईंधन होता है। यूरेनियम अयस्क का खनन किया जाता है और अंतः सिरेमिक छर्रों में बनाने के लिए संसाधित किया जाता है। प्रत्येक सिरेमिक गोली 150 गैलन तेल के बराबर ऊर्जा उत्पन्न करती है। इन ऊर्जा समृद्ध छर्रों को 12 फुट ईंधन छड़ों में एक सिरे से दूसरे सिरे तक रखा जाता है, जिन्हें संयंत्र संचालन के लिए रिएक्टर ईंधन असेंबली में लोड किया जाता है। भारत के स्वदेशी रूप से डिजाइन किए गए 700 मेगावाट PHWR में से पहले चार काकरापार और राजस्थान में बनाए जा रहे हैं, जिन्हें रैप के रूप में भी जाना जाता है। आगे गोरखपुर, चुटका, माही बांसवाड़ा और कैगा में रिएक्टर लगाने की योजना है। एनपीसीआईएल ने 2009 में एक सीमित निविदा के माध्यम से बीएचईएल को दो राजस्थान इकाइयों आरएपीपी 7 और 8 के लिए स्टीम जनरेटर का ऑर्डर दिया था। जुलाई 2021 में कंपनी को एनपीसीआईएल द्वारा देश में चार स्थानों पर बनाए जाने वाले 700 मेगावाट दबाव वाले PHWR के लिए 12 भाप जनरेटर की आपूर्ति करने के लिए अनुबंधित किया गया था और बाद में वर्ष में उसे टरबाइन द्वीप के लिए 108 रुपये बिलियन यूएसडी 1.5 बिलियन का ऑर्डर प्राप्त हुआ। गोरखपुर और कैगा में बनने वाली छह परमाणु ऊर्जा इकाइयों के लिए इंजीनियरिंग, खरीद और निर्माण। L&T Heavy Engineering ने गुजरात में Nuclear Power Corporation of India Limited के काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए भारत के पहले परमाणु 700 मेगावाट भाप जनरेटर को सफलतापूर्वक हरी झंडी दिखा दी है। स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया दबावयुक्त भारी जल रिएक्टर PHWR यूनिट तीन काकरापार पावर स्टेशन के लिए है। पहला भाप जनरेटर 16 जून 2015 को काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र में पहुंचा। दूसरा भाप जनरेटर 4 जुलाई 2015 को भेजा जाना तय है। परमाणु भाप जनरेटर किसी परमाणु द्वीप में सबसे महत्वपूर्ण सुरक्षा वर्ग एक उपकरण में से एक है। यह भाप उत्पन्न करने के लिए प्राथमिक पक्ष के भारी पानी से गर्मी हस्तांतरण को सक्षम बनाता है, जो बिजली उत्पन्न करने के लिए टरबाइन चलाता है। प्रत्येक भाप जनरेटर का वजन लगभग 215 मीट्रिक टन है और यह निकल क्रोमियम मिश्र धातु ट्यूब और स्टेनलेस स्टील आंतरिक के साथ विशेष कम मिश्र धातु शमन और टेम्पर्ड स्टील से बना है।
लार्सन एंड टुब्रो के अध्यक्ष, भारी इंजीनियरिंग और बोर्ड के सदस्य एम वी कोटवाल ने कहा, पहले 700 मेगावाट PHWR स्टीम जेनरेटर का पूरा होना मेक इन इंडिया विजन की दिशा में एक बड़ा मील का पत्थर है। L&T और एनपीसीआईएल इंजीनियरों के अथक समर्पित संयुक्त प्रयासों से सफलता हासिल हुई। तीन डी बहुचरण थर्मल हाइड्रोलिक विश्लेषण और आकस्मिक स्थितियों सहित सुरक्षा विश्लेषण L&T द्वारा इनहाउस डिजाइन किया गया था। निकेल आयरन क्रोमियम मिश्र धातु यूट्यूब का निर्माण nuclear fuel complex NFC Hyderabad के साथ संयुक्त प्रयास के रूप में किया गया था। कार्य के दायरे में stainless steel grid support flats, धुंध निकालने वाले और विशेष चिपकने वाले और फास्टनरों सहित महत्वपूर्ण आंतरिक हिस्सों का स्वदेशी विकास शामिल था। L&T special steel and heavy forgings LTSHF Hazira में पैंसठ हजार वर्ग मीटर की एकीकृत सुविधा महत्वपूर्ण क्षेत्रों की भारी फोर्जिंग आवश्यकताओं को पूरा करती है। यह भविष्य के परमाणु ऊर्जा संयंत्र परियोजनाओं के लिए फोर्जिंग की आपूर्ति करेगा। LTSSHF L&T और एनपीसीआईएल का एक संयुक्त उद्यम है। तीन डी बहुचरण थर्मल हाइड्रोलिक विश्लेषण और आकस्मिक स्थितियों सहित सुरक्षा विश्लेषण L&T द्वारा इनहाउस डिजाइन किया गया था। निकेल आयरन क्रोमियम मिश्र धातु यूट्यूब का निर्माण nuclear fuel complex NFC Hyderabad के साथ संयुक्त प्रयास के रूप में किया गया था। कार्य के दायरे में stainless steel grid support flats, धुंध निकालने वाले और विशेष चिपकने वाले और फास्टनरों सहित महत्वपूर्ण आंतरिक हिस्सों का स्वदेशी विकास शामिल था। L&T special steel and heavy forgings LTSHF Hazira में पैंसठ हजार वर्ग मीटर की एकीकृत सुविधा महत्वपूर्ण क्षेत्रों की भारी फोर्जिंग आवश्यकताओं को पूरा करती है। यह भविष्य के परमाणु ऊर्जा संयंत्र परियोजनाओं के लिए फोर्जिंग की आपूर्ति करेगा। LTSSHF L&T और एनपीसीआईएल का एक संयुक्त उद्यम है। बिजली पैदा करने के लिए दुनिया के तमाम देश परमाणु संयंत्रों का इस्तेमाल करते हैं। इन संयंत्रों को चलाने के लिए परमाणु ऊर्जा का इस्तेमाल होता है, जिससे इन बिजली पैदा करने के लिए दुनिया के तमाम देश परमाणु संयंत्रों का इस्तेमाल करते हैं, जिससे इनकी खास देखरेख करनी पड़ती है। प्लांट में न्यूक्लियर ईंधन के इस्तेमाल से भारी मात्रा में ऊर्जा पैदा की जाती है। फिर इस ऊर्जा से वाटर रिएक्टर में इकट्ठा किए गए पानी को गर्म किया जाता है, जिससे पानी भाप में बदल जाता है। जब इस भाप की ताकत से टरबाइन को घुमाया जाता है तो बिजली पैदा होती है। फुकुशिमा में जिन रिएक्टरों में रेडियो एक्टिव रिसाव की खबर आई है, वो उसके कूलिंग सिस्टम में खराबी से हुई है। बिजली सप्लाई बंद हो जाने से पानी को ठंडा करने का काम नहीं हो पा रहा, जिससे इस प्लांट के बॉइलिंग वाटर रिएक्टर का तापमान कई गुना बढ़ गया है।